अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, स्वागत है आपका Ashma's Kitchen में। तो आज हमारे किचन में बनने वाला है रबड़ी मालपुआ। बहुत से लोग इसे मैदा से, सूजी से या फिर ब्रेड से भी बनाते हैं। आज हम बनाने वाले हैं खोया मालपुआ। तो हमने यहाँ पर दो कप खोआ लिया और इसे अच्छी तरह कद्दूकस कर लिया। डेढ़ कप मैदा और आधा कप सूजी। सूजी हम इसलिए लेंगे कि इससे थोड़ा सा करारापन आएगा और जो किनारे होती हैं मालपुए की वो थोड़ी सी डार्क होंगी। एक टीस्पून सौंफ। सौंफ का फ्लेवर मालपुए में बहुत अच्छा आता है। अगर आप इसे नहीं पसंद करते हैं तो स्किप कर सकते हैं। और एक टीस्पून इलायची पाउडर। दो कप हमने चीनी ली है, चीनी की हम चाशनी बनाएंगे। और एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है, तो दूध की हम rabri बनाएंगे। तो सबसे पहले हम rabri बनाकर तैयार कर लेते हैं ताकि अच्छी तरह ठंडी हो जाए। और एक कढ़ाई में इसे रख दिया है पकने के लिए। तो हम इसे थोड़ी थोड़ी देर में इस तरह चलाते रहेंगे और इसे पका लेंगे। तो rabri हम यहाँ बहुत ज्यादा गाढ़ी भी नहीं रखेंगे, थोड़ी सी इसे पतली ही रहने देंगे क्योंकि हम इसे मालपुए में डालकर खाएंगे तो इसे हम थोड़ा सा पतला बनाएंगे। तो गैस को हमने यहाँ थोड़ा सा मद्दा ही रखा है और मध्य फ्लेम पर ही हम इसे पका लेते हैं। तो बीच बीच में हम इसे थोड़ी थोड़ी देर में इस तरह चलाते रहेंगे। तो थोड़ा सा गाढ़ा होने लगे तो इसमें डालेंगे हम चीनी। तो चीनी हम यहाँ बहुत कम डालेंगे, एक टीस्पून के करीब, क्योंकि मालपुआ वैसे ही मीठा होता है। तो चीनी आप अपने हिसाब से देख लें, अगर आप ज्यादा मीठा पसंद करते हैं तो चीनी आप अपने हिसाब से डाल लें। हम इसमें डाल रहे हैं एक टीस्पून के करीब। एक चम्मच डालेंगे हम इसमें नारियल का भूरा। इसे डालने से rabri बहुत जल्दी गाढ़ी होती है और अच्छे से पक भी जाती है और इसका taste भी अच्छा आता है। तो ये डाल देंगे। अगर आप नहीं पसंद करते तो इसे स्किप कर सकते हैं। एक चुटकी के करीब डालेंगे इलायची पाउडर। थोड़ी देर और पका लेते हैं चीनी के घुलने तक और थोड़ा सा ये और गाढ़ा हो जाए। नारियल का भूरा, चीनी और इलायची पाउडर डालने के बाद में हमने इसे पाँच से सात मिनट और पका लिया। गैस को हमने यहाँ मद्दा ही रखा था। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि rabri यहाँ पर थोड़ी सी ये गाढ़ी होने लगी। तो हम गैस को बंद कर देंगे और इसे कर लेंगे ठंडा। जब ये ठंडी होगी तो और गाढ़ी हो जाएगी। चाशनी तैयार करने के लिए एक बर्तन में ये दो कप चीनी डालेंगे, एक कप पानी। जितनी चीनी हो उसका आधा पानी ले लें और गैस को हम यहाँ थोड़ा सा मद्दा करेंगे और मध्य फ्लेम पर इसे पकने देंगे। चाशनी को हमें एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है। चीनी बस मेल्ट हो जाए और ये थोड़ी सी पक जाए। जब इसमें एक पतला सा तार बनने लगे हमें उतनी ही चाशनी चाहिए। तो गैस को भी हमने बिल्कुल मद्दा कर दिया है और थोड़ी थोड़ी देर में हम इसे इस तरह चलाते रहेंगे ताकि ये चीनी चिपके ना। तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से, जब तक चीनी मेल्ट नहीं हो रही है जब तक हम इसे थोड़ी थोड़ी देर में इसे चलाते रहेंगे। चीनी जब अच्छी तरह मेल्ट हो गई तो हमने इसे पाँच से छह मिनट और पका लिया। फिर इसे हमने चेक किया तो हाथों पर ये थोड़ी चिपकने लगी। तो चाशनी अच्छी तरह पक गई है। अब इसमें डालेंगे हम नींबू का रस। तो एक दो बूंद हम डाल देते हैं नींबू का रस। नींबू का रस हम इसलिए डालेंगे कि चाशनी जमे ना, क्योंकि चाशनी ठंडी होने पे जमने लगती है। तो यहाँ हम नींबू ज्यादा नहीं डालेंगे, सिर्फ एक दो बूंद ही डालेंगे। इलायची पाउडर ये डाल देंगे।
एक दो मिनट और पकाने के बाद में अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे रख देंगे एक तरफ। और यहाँ हम मालपुओं को फ्राई कर लेंगे। तो खोए में डालेंगे हम ये मैदा, सूजी डाल देंगे, अच्छी तरह इसे मिक्स कर लेते हैं। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद में इसमें हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका ना ज्यादा पतला और ना ज्यादा गाढ़ा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। वैसे आप बैटर को दूध से भी तैयार कर सकते हैं, लेकिन दूध की जरूरत इतनी नहीं पड़ेगी क्योंकि हम इसमें खोआ डाल चुके हैं। तो इसे अच्छी तरह हम मिक्स करते जाएंगे। सारी चीजें अच्छी तरह मिक्स हो गई हैं। बस एक बात का ध्यान रखें कि इसमें एक भी लम्स ना रहे। अब डालेंगे हम इसमें इलायची पाउडर, सौंफ डाल देंगे, इसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मालपुए का बैटर बनकर तैयार है। अब बनाएंगे हम इसके मालपुए। तो सबसे पहले हम आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देते हैं। ये देखिए, ना ज्यादा गाढ़ी है और ना ज्यादा ये पतली है। ये देखिए, तो इस तरह की कंसिस्टेंसी जब हो जाए तो आप मालपुए बनाना शुरू करें। तो अब बनाते हैं हम मालपुए। एक फैले से बर्तन में हमने तेल को गर्म होने रख दिया। तो यहाँ हम मालपुए तेल में बना रहे हैं, आप चाहें तो इसे घी में बना सकते हैं। तो मीडियम टू लो पर हमने तेल को गर्म होने रख दिया। तेल हम यहाँ बहुत ज्यादा गर्म नहीं होने देंगे। अगर आप पहली बार मालपुआ बना रहे हैं तो एक बार में एक ही मालपुआ डालें और उसे अच्छी तरह फ्राई करें। अगर आप बनाते रहते हैं तो दो तीन मालपुए इसमें डाल सकते हैं। तो हम इसमें एक मालपुआ और डालेंगे। गैस को भी हम यहाँ बिल्कुल तेज नहीं करेंगे। जब ये मालपुआ तेल में तैरने लगेगा उसके बाद हम गैस को तेज करेंगे और इसे पलटेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि एक मालपुआ थोड़ा सा सिक कर तैरने लगा है। मालपुआ जब थोड़ा सा फ्राई हो जाए तो अब इसे हम पलटेंगे। मालपुआ को बड़े सावधानी से पलटें आप इस तरह। अब गैस को हम यहाँ मीडियम टू हाई पर करेंगे और इसे आराम से फ्राई होने देंगे। मालपुआ जब दोनों साइड से अच्छी तरह फ्राई हो जाए तो ये देखिए दोनों साइड से अच्छी तरह फ्राई हो गए हैं। जब इस तरह फ्राई हो जाए तो इन्हें हम निकाल लेंगे। तो इतने मालपुआ फ्राई करने में हमें दस से बारह मिनट लगे, क्योंकि हमने गैस को बिल्कुल मद्दा रखा था और मध्य फ्लेम पर ही हम इसे फ्राई कर रहे थे। तो ये जो एक्स्ट्रा तेल है हम इसी में वापस जाने देंगे। बाकी मालपुआ भी इसी तरह हम फ्राई कर लेंगे। मालपुआ अच्छी तरह फ्राई हो गए हैं। अब इसे डालेंगे हम चाशनी में। तो चाशनी यहाँ थोड़ी सी ठंडी हो गई थी तो इसे हमने थोड़ा सा गर्म कर लिया है। तो चाशनी आप थोड़ी सी गुनगुनी करके ही रखें और फिर इसमें मालपुए डालें और ये मालपुए हम इसमें डालते जाएंगे। मालपुओं को दस से बारह मिनट हम इसे चाशनी में इसी तरह छोड़ देंगे। मालपुए जब चाशनी में अच्छी तरह डूब जाएं तो अब इन्हें हम निकाल लेंगे। तो एक प्लेट पे इसे हम निकाल लेते हैं। जो एक्स्ट्रा चाशनी है वो हम वापस इसी में डाल देंगे।
तो malpua हमने निकाल लिया है। अब इस पर डालेंगे हम rabri. तो rabri ही अच्छी तरह ठंडी हो गई है, ये डालेंगे। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पिस्ता डाल देंगे, सूखी गुलाब की पत्तियां डाल देंगे, थोड़ी सी डाल देंगे गुलाब कतरी। ये ऑप्शनल है, अगर आप पसंद करते हैं तो डालें, नहीं तो इसे स्किप कर दें। तो लीजिए, बहुत ही मजे का और बहुत ही मीठा रबड़ी मालपुआ बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अगली एक नई recipe के साथ फिर हाजिर होते हैं। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।